तो दोस्तों हम बात करने वाले हैं PUBG मोबाइल की और फौजी गेम की। अब जानते हैं कि फौजी का रिकॉर्ड टूट गया, मतलब फौजी ने रिकॉर्ड तोड़ दिया है किसी भी गेम के लिए। इतने ज़्यादा प्री रजिस्ट्रेशन हुए हैं, अब लाखों में हो चुके होंगे, बहुत सारे हो रहे हैं। तो अभी लोग कंपेयर कर रहे हैं कि फौजी गेम अच्छा होगा पबजी से। इस चीज़ के बारे में बात करने वाला हूँ। मैं बात करने वाला हूँ कि पबजी के साथ और दूसरी कंट्रियों को भी प्रॉब्लम है, मतलब इनके साथ प्रॉब्लम आई है। पबजी के साथ ऐसी बहुत सारी प्रॉब्लम पहले भी आई हैं और उसने कैसे सॉर्ट आउट किया उसको, उसके बारे में मैं बात करने वाला हूँ। सबसे पहले बात करते हैं उस कंट्री की जहां पर यह गेम मतलब बहुत ज़्यादा प्रचलन में है। लाइक कोरिया और जापान में तो बहुत फेमस है, चाइना में भी ये गेम बहुत पॉपुलर है क्योंकि टेंसेंट की इसके साथ भागीदारी थी। वहां पर इस गेम को बैन लगा दिया गया था, रोका गया था, इसीलिए क्योंकि ये गेम बहुत ज़्यादा वॉयलेंट था, मतलब इसमें बहुत आक्रामकता, मारधाड़, खून खराबा, वॉयलेंस बहुत ज़्यादा था। तो इस चीज़ को टैकल करने के लिए इस गेम ने क्या किया कि इस गेम में से ऐसे जो एलिमेंट्स हैं जो कि आक्रामकता और ऐसे हिंसा को बढ़ावा देते हैं उसको हटा दिया। जैसे कि इस गेम में पहले ब्लड वैसे नजर आता था, जब किसी को मारोगे प्लेयर को तो ब्लड नजर आता है, तो वो ब्लड हटाकर वहां पर एक लाइट इफेक्ट डाल दिया कि मतलब अगर आप किसी को गोली मार रहे हैं तो वो लाइट जलेगी और ब्लड नहीं नजर आएगा। कोई मरता है तो वहां पर वो मरने का एनिमेशन हटा दिया गया, बल्कि अगर आप किसी को आप वहां किल कर देते हैं गेम में तो वहां पर वो जो प्लेयर है वो उठ के आपको एक बार टाटा करता है। इस गेम का नाम भी बदल के Game of peace कर दिया, मतलब शांति का गेम। तो जो भी वॉयलेंस वाली चीजें हैं वो सब हटा दी गई। जहां भी खून नजर आ रहा है, जहां भी वॉयलेंस हो रहा है, कटारी, ये रस, मतलब ये जो भी चीजें मारधाड़ की, जो चक्कू खंजर, ये सब, वो सब उसमें हटा दिया गया। क्योंकि सरकार को ये इसमें प्रॉब्लम थी, डेटा को लेकर प्रॉब्लम नहीं थी, क्योंकि उनकी तो टेंसेंट कंपनी चाइना की है ना, तो चाइना के नियम तो वो मानेगी। उनको प्रॉब्लम थी वॉयलेंस से, तो ये चीज़ उन्होंने हटा दी। अब क्योंकि ये गेम कोरिया और जापान में बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, तो वहां पर भी इन्होंने डेटा की सिक्योरिटी को देखते हुए और वहां की लोकलाइजेशन और वहां की कस्टमाइजेशन को ध्यान में रखते हुए अलग वर्जन निकाले। अगर अब भारत में PUBG Mobile India आता है तो भारत पांचवा ऐसा एशियन एशियाई देश होगा जिसके पास खुद का एक पबजी का वर्जन होगा। आपको पता होगा कि ताइवान, कोरिया, चाइना, जापान और ये कंट्री में ऑलरेडी ये अलग वो चलता है। मैंने आपको बता दिया कोरिया में तो चलता ही बहुत पॉपुलर है, ठीक है, चाइना में अलग वर्जन है, जापान और ताइवान, इन चार कंट्रियों में इनके पबजी के अलग अलग वर्जन चलते हैं, जिनके जो पब्लिशर हैं और जो लोकल सर्वर प्रोवाइड करने वाली जो हैं वो उनकी कंपनी, उनके कंट्री के हैं, तो उनको डेटा से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम नहीं आती। चाइना में क्या प्रॉब्लम आई थी मैंने आपको बता दिया। अब ऐसे बहुत सारी जगहें हैं जहाँ पर ये कंप्लीटली बैन भी है। और नॉर्थ कोरिया के बारे में तो आप जानते होंगे गाइज, नॉर्थ कोरिया में बहुत रेस्ट्रिक्शन है। मैंने तो ये भी सुना था कि वहाँ पर ऐसा कोई कानून है कि रात के वक्त किसी टाइम के बाद बच्चे गेम नहीं खेल सकते। एक बहुत बड़ा कंसर्न इस गेम को लेकर ये भी है कि बच्चे इसको ज़्यादा ना खेलें। अब ये तो ग्लोबली हर जगह का कंसर्न है कि बच्चे पूरे दिन दिन खेल रहे थे, जिनकी आंखें खराब हो रही थी, पढ़ाई में ध्यान नहीं दे रहे थे, तो अलग अलग कानून तो बनते रहते हैं। अब भारत में मैं बात करता हूं कि क्या पबजी मोबाइल और फौजी गेम को कंपेयर करना ठीक है, तो मैं आपको बता दूं कि यार पबजी गेम कितने सालों से चल रहा है। ये एक वेल एस्टैब्लिश्ड कंपनी है और गेम्स को बहुत ज़्यादा अच्छा बनाने के लिए एक समय लगता है यार, मतलब कोई कमी है तो उसको इम्प्रूव किया जाता है, पैचेस आते हैं, सिक्योरिटी पैचेस आते हैं, एंटी चीट इंजन बनता है, बहुत सारी चीज़ें आती हैं। तो पबजी काफ़ी वक्त से चल रहा है, तो अभी जो आपको प्रोडक्ट फाइनल मिलता है वो अभी लॉन्च नहीं हुआ है, वो सालों की मेहनत है, उससे पहले की भी और गेम लॉन्च होने के बाद भी बहुत इंप्रूवमेंट होती रहती है, तो वो एक प्रोडक्ट आपको देखने को मिलता है। बात करें फौजी गेम की, तो यहाँ पर अभी कोई पुख्ता जानकारी नहीं है कि ये गेम का गेम मतलब कैसे, किस कॉन्सेप्ट पर ये गेम होगा, क्या ये ऑफलाइन होगा, क्या ये ऑनलाइन होगा, मल्टीप्लेयर होगा या नहीं होगा, क्या मिशन होंगे, इसके बारे में कोई जानकारी नहीं है। और क्योंकि ये बहुत शुरुआत से मतलब अभी अभी बनाया गया है, तो इसमें ऐसी बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं जिसमें सुधार की ज़रूरत हो। तो इस स्टेज पर जबकि वो गेम अभी आया भी नहीं है, अगर आप फौजी और पबजी को कंपेयर कर रहे हो तो मेरे ख्याल से ये एक सही कंपैरिजन बिल्कुल भी नहीं है और आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। आपको दोनों ही गेम के मज़े लेने चाहिए अगर वो भारत में आता है तो। अगर भारत सरकार की पूरी गाइडलाइंस को फॉलो करके ये गेम वापस इंडिया में आता है तो मैं यही कहूँगा कि आप इसे पबजी से बिल्कुल कंपेयर ना करें। और अगर आप दोनों गेम ट्राई करना चाहते हैं, दोनों ही गेम के फ़ैन आप हो सकते हैं, ऐसा नहीं है कि भाई आप एक ही के हो एक ही के नहीं होगे। तो प्रोग्रेस के बारे में बात करता हूँ तो अभी पबजी बहुत दूर है, जैसे कि मैं पिछली वीडियो में आपको बता चुका था कि यार सरकार के साथ एक बैठक होनी थी, मतलब इस इस गेम के बारे में पड़ताल होनी थी। एज ए कंपनी तो रजिस्टर हो गई है, लेकिन ये गेम वापस आएगा, चलेगा नहीं चलेगा, ये टोटली सरकार के ऊपर है। और बस हम इंतज़ार कर रहे हैं कि ये पबजी कैसे आएगा। पबजी से रिलेटेड या इस चीज़ फौजी गेम से रिलेटेड कोई भी अगर अपडेट मिलता है तो मैं सबसे पहले अपने चैनल पर दूंगा। आप जानते हैं कि इस गेम की पूरी जानकारी जो भी अपडेट आ रही है मैं आपको रेगुलर प्रोवाइड कर रहा हूँ, और कोई भी चीज़ होगी तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा इस गेम के बारे में। अभी एक प्रॉब्लम और आ रही है कि लोग बोल रहे हैं कि डायरेक्ट लिंक मिल गया है, एपीके मिल गया पबजी मोबाइल का, वो सारी फेक न्यूज़ है, उनसे दूर रहें, कोई भी एपीके डाउनलोड ना करें, ये आपके डिवाइस को और आपकी प्राइवेसी को खतरा दे सकती है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और इथिकल HACKING में इंटरेस्ट अगर आप एक इथिकल हैकर बनना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन चेक करो, टू नाइनटी नाइन रुपीज़ के तीन इथिकल HACKING कोर्सेज हैं जो कि आसान भाषा में हिंदी लैंग्वेज में आपको इथिकल HACKING सिखा देंगे। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस करो, उससे आपको मेरी सारी वीडियोस मिलती रहेंगी, सारे अपडेट्स मिलते रहेंगे और टेक्नोलॉजी की बहुत इंटरेस्टिंग वीडियोस बनाता हूं मैं आप लोगों के लिए हिंदी में। मुझे चाहें तो आप फेसबुक और ट्विटर और इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.